Dipa knitting channel में मैं आज आपको पहली बार मैट पैटर्न डिजाइन डालकर एक topi ka design लेकर आई हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और ये बनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। ये topi आप gents ladies baby के लिए बना सकते हैं और इस वीडियो में मैं ये पैटर्न भी शेयर करने वाली हूँ। ये पैटर्न आप gents ladies baby का किसी भी sweater में डाल सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत ही ईजी है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। देखिए ऊपर का साइड में इस तरीके से फ्लावर बनकर आ रहा है, पहनने के बाद ये बहुत ही सुंदर नजर आता है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। और देखिए ये topi इस तरीके से फोल्ड करके भी आप पहन सकते हैं और बिना फोल्ड के भी ये बहुत ही सुंदर लगता है, इसलिए मैं आपसे किसी भी साइज में किस तरीके से बनानी है पूरी डिटेल में आपको बताऊंगी ताकि आप आसानी से किसी भी साइज का बना सकें। इसके लिए मैं 82 फंदे ले रही हूँ। साइज का हिसाब से फंदे आप गड़बड़ करा सकते हैं। ये आपको सर की गोलाई के हिसाब से फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा रखना है और फिर 10 की मल्टीपल का हिसाब से भी फंदे रखना है। आपको ये दो बात आपको ध्यान देते हुए ये topi बनानी है। मतलब बाकी का गोल topi में आप जितनी फंदे लेकर बनाएंगे उतनी फंदे आपको रखना है। सिर्फ आपको 10 की मल्टीपल फंदे लेकर दो फंदे एक्स्ट्रा रखकर ये किसी भी साइज में आपसे आप बन जाता है। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी और एक फंदा उल्टा बिनाई, ताकि पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, मतलब इसका ऊपर आपको वन बाई वन का रिब डिजाइन बनानी है, एक उल्टा और एक सीधा बिनकर। इसी बात को रिपीट करते हुए पूरी फंदे आपको बिनने हैं। इसी तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, एक फंदा उल्टा, धागे पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा, इसी तरीके से आपको बीनते जाना है। धागे पीछे लास्ट का एक फंदा सीधा, इसी तरीके से आपको बीनना है। अब देखिए इसका दूसरी साइड से, दूसरी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, मतलब दोनों साइड से इसी तरीके से वन बाय वन का रिब डिजाइन बनानी है, एक सीधी एक उल्टी बिनकर। उल्टी डिजाइन को आपको उल्टी बिनने है, सिर्फ सीधी डिजाइन को आपको सीधी बिनना है। इसी बात को आपको बार बार रिपीट करनी है। इसी तरीके से इसका ऊपर बॉर्डर बिनेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, इसी तरीके से बिनते हुए ये आपको दोनों साइड से इसी बात को रिपीट करते हुए बिनना है। अब देखिए ये मैं इतनी बीन चुकी हूँ। ये आप किसी भी साइज का आसानी से बना सकते हैं। इसमें आपको सर की गोलाई के हिसाब से और 10 की मल्टीपल का हिसाब से फंदे लेना है। इसके लिए मैं 4 पला का धागा और 8 नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। अगर आप 3 पला का धागा और 10 नंबर का सिलाई से बनाएंगे तो लार्ज साइज के लिए इसका ऊपर 132 फंदे लेकर बना सकते हैं। ये बॉर्डर मैं 2 इंच का बना रही हूँ। अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो 92 फंदे लेकर इस तरीके से बॉर्डर बुनकर बनाइएगा 3 पला धागा और 10 नंबर का सिलाई से। अगर आप मीडियम साइज का बनाना चाहते हैं तो उसका ऊपर 112 फंदे डालकर बनाइएगा। दस फंदा बिना बिना यहाँ से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बिनने हैं एक रो में। अगर आप ये डिज़ाइन sweater में डालना चाहते हैं तो इसका ऊपर फंदे बढ़ा सकते हैं। बहुत ही सुंदर डिज़ाइन मैं बनाने वाली हूँ, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ ताकि आप आसानी से sweater में भी ये डिज़ाइन डालकर बना सकें। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए आ रही हूँ।
अगर आप sweater में बनाना चाहते हैं तो ये डिजाइन इस तरीके से सीधी साइड से फंदे बढ़ाइएगा और बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिना बिनने हैं। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर सारी फंदे उल्टी बिना इस तरीके से बनानी है। सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए अभी मैं बिनाई का लास्ट में आ रही हूँ। अब देखिए लास्ट वाला फंदा भी आपको उल्टी बिनाई बीनने है। देखिए इस तरीके से बनाइएगा बैक साइड से। अब देखिए इसका सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए यहाँ से आपको डिजाइन शुरू करना है। डिजाइन में देखिए दो फंदे आपको एक साथ बीनने हैं। देखिए इस तरीके से दो में से एक बार बीनने हैं। अब देखिए ये फर्स्ट वाले में से फिर एक बार बनानी है। देखिए इस तरीके से ये डिजाइन बनानी है, बहुत ही आसान डिजाइन है। अब फिर देखिए दो फंदे एक साथ बीनने हैं और सिर्फ पीछे का फंदे से फिर एक बार बीनने हैं। अब देखिए बार बार इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बीनने हैं। मैं भी इसी तरीके से पूरी सिलाई बीनती हूँ। देखिए मैं लास्ट में आ रही हूँ, दो फंदे एक साथ बीनने, फिर आगे के फंदे से बीनने हैं। थोड़ी लूज लूज बीनकर बनाइएगा। अब देखिए दो फंदे एक साथ, फिर सिर्फ पीछे का फंदे से बीनना है। थोड़ी लूज बीनकर बनाइएगा जिसकी वजह से बीनने में आसान होता है। अब देखिए लास्ट का एक फंदा सीधा। अब देखिए इसका बैक साइड से, बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे आपको उल्टी बिनाई बीनना है। जितनी आप लूज बनाएंगे उतनी बिनाई इसमें खूबसूरत और आसान लगता है आपको बिनने में। ये बात आपको ध्यान देना है ताकि आप आसानी से बना सकें। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। अब देखिए लास्ट का एक फंदे भी उल्टा। अब देखिए यहाँ से आपको थोड़ी अलग से बीनना है, फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये फर्स्ट वाला फंदा आपको सीधी बीनना है। एक बार आपको डिजाइन डालनी है, एक बार आपको सीधी बीनना है। अब देखिए यहाँ से आपको पैटर्न रिपीट करनी है। अब देखिए ये सिर्फ दस फंदे का पैटर्न है, बार बार आपको एक ही बात रिपीट करनी है। देखिए एक, देखिए फिर ये दो, तीन और ये चार। चार बार बीनने के बाद अब देखिए पांचों वाले में आपको ये वाला फंदा पलट देना है, ठीक है। फिर बैक वाला फंदा फर्स्ट में बीनना है। देखिए इस तरीके से बैक वाला फंदा फर्स्ट में बीनने हैं और जो हम पलट रहे हैं और पीछे का फंदा लेकर फिर एक साथ बीनने हैं। देखिए इस तरीके से, जिसकी वजह से ये डिजाइन तिरछी की ओर जाता है। देख रहे हैं यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है। ये दस फंदे का पैटर्न है। तो देखिए फिर इसी बात को आपको रिपीट करनी है। दो फंदे एक साथ, फिर पीछे का फंदा बीनना है। देखिए एक, फिर दो फंदे एक साथ, पीछे का फंदा बीनने है। दो, फिर दो फंदे एक साथ, फिर पीछे का फंदा बीनने है। तीन, फिर दो फंदे एक साथ, पीछे का फंदा बीनने है। चार।
ये दस फंदे का डिजाइन है, चार फंदे बिन रहे हैं हम, यहाँ से शुरू हो रहा है हमारा पैटर्न। फिर ये वाले में आपको फंदे पलटनी है और फिर पीछे का फर्स्ट में बिनने हैं, फिर दो में से एक साथ बना लेना है। देखिए इस तरीके से बार बार इसी पैटर्न को रिपीट करनी है। देखिए इसमें दो पैटर्न बन चुका है, यहाँ तक एक पैटर्न, फिर यहाँ से यहाँ तक एक पैटर्न, इस तरीके से दो पैटर्न इधर बन चुका है। अब बार बार इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बीन चुकी हूँ। फिर यहाँ से मैं पैटर्न रिपीट करने वाली हूँ। देखिए एक, फिर देखिए ये दो और ये तीन और ये चार, इस तरीके से बीनने हैं। बहुत ही आसान है। अब देखिए लास्ट में दो फंदे रहता है, एक डिजाइन का है, एक इसको लास्ट में हम सिलाई करके जोड़ेंगे, इसलिए दो फंदा एक्स्ट्रा रखना है इसमें टेन की मल्टीपल का हिसाब से फंदे लेकर। देखिए सीधी साइड से बीनने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से बीनते हैं। बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना और फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए मैं पूरी इसी तरीके से बीनती हूँ। देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट का एक फंदा भी उल्टा। अब देखिए बैक साइड से बीनने के बाद अब देखिए इसका सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से आपको पैटर्न रिपीट करनी है।
ये डिज़ाइन इस तरीके।
तो देखिए ये जो फंदे हैं ये पलटनी है, एक बार आपको सीधी बिनने हैं, एक बार डिजाइन डालनी है। अब देखिए इस बार बैक साइड का बिनने हैं और ये जो पलट रहे हैं ये दोनों फंदे लेकर आपको एक साथ फिर बिनना है। अब देखिए ये तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। तो देखिए यहाँ से आपको पैटर्न बिनते हुए बनानी है। देखिए एक और ये दो, देखिए इस तरीके से फिर दो में से एक बार, फिर पीछे का एक बार, देखिए दो, फिर ये तीन और ये चार, चार बार आपको इस तरीके से बीनने हैं सीधी साइड से। अब देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक एक पैटर्न पूरा हो चुका है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, मतलब ये दस फंदे का डिजाइन है। यहाँ से जिस तरीके से बनाए थे उसी बात को आपको इधर रिपीट करनी है। देखिए ये फंदे पलटनी है और पलटने के बाद बैक साइड से काटी डालकर लास्ट फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और दो फंदे एक साथ फिर से बनाने। और फिर सीधी साइड से काटी डालकर चार बार फिर बीनने हैं। अब देखिए फिर दो फंदे एक साथ, फिर फर्स्ट वाला बीनने हैं, फिर दो फंदे एक साथ, फिर फर्स्ट वाला बीनने हैं, फिर दो फंदे एक साथ, फिर फर्स्ट वाला बीनने हैं, फिर दो फंदे एक साथ, फिर फर्स्ट वाला बीनने हैं। इस तरीके से आपको चार बार बना लेना है। अब देखिए चार बार बनाने के बाद अब देखिए ये तिरछी डिजाइन का फंदे पलटने हैं और बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और दो फंदे एक साथ फिर बना लेना है।
तो देखिए इस तरीके से ये पैटर्न बनकर आता है। अब देखिए बार बार आपको इसी बात को रिपीट करते हुए पूरी सिलाई बीनना है। अब देखिए इसी तरीके से बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए ये वाला फंदा पलटनी है, फिर देखिए बैक साइड का फर्स्ट में बीनना है और फिर दो फंदे एक साथ बना लेना है। देखिए एक और फिर सीधी साइड से एक, दो, तीन, चार, चार बार आपको सीधी साइड से बनानी है। अब देखिए फिर लास्ट का एक फंदा सीधा, देखिए इस तरीके से बिनने हैं। अब देखिए इसका दूसरी साइड से, दूसरी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए सारी फंदे उल्टी बिना बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, लास्ट का फंदे भी उल्टा। अब देखिए सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये वाला फंदा एक बार सीधी बिनने है, एक बार डिजाइन डालनी है। अब देखिए ये फिर पलटनी है, पलटने के बाद बैक साइड से काटी डालकर लास्ट वाला फंदा फर्स्ट में और फिर दो फंदे एक साथ बिनने हैं। देखिए इस तरीके से एक बार बनाएंगे। अब देखिए यहाँ से फिर पैटर्न रिपीट करनी है। इस बार हम तीन बार सिर्फ ये सीधी साइड से बिनेंगे। देखिए एक बार, दो बार और ये तीन बार। इस तरीके से एक एक डिजाइन हम इसमें घटाते हुए जाएंगे। जो ऊपर की ओर जा रहा है वो डिजाइन को देखिए इस तरीके से। तो देखिए यहाँ से हमारा फिर तिरछी डिजाइन बढ़ाते हुए बिनने हैं। अब देखिए इस बार हमारा ये तिरछी डिजाइन दो बार बन चुका है। देखिए एक बार, फिर ये पलटने हैं और बैक साइड का फर्स्ट में बिनने हैं और दो फंदे एक साथ दो का एक बिनने हैं। तो देखिए इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए ये जो है ये दस फंदे का पैटर्न है। ये देखिए ये हमारा हाफ पैटर्न है यहाँ तक का। अब देखिए यहाँ से ये दस फंदे का डिजाइन एक दो तीन चार पाँच, ये डिजाइन आपको बार बार रिपीट करनी है। तो देखिए फिर इसी बात को रिपीट करेंगे। जो सीधी डिजाइन है ये आपको तीन बार बनानी है। देखिए एक बार, दो बार और ये तीन बार। ये सीधी साइड से डिजाइन डालने से सीधी डिजाइन बनकर आता है और ये फंदे पलटने से तिरछी वाला डिजाइन बनकर आता है।
और जो सीधी साइड से डिजाइन डाल रहे हैं वो डिजाइन घट कर आ रहा है, तो तिरछी डिजाइन इधर बढ़कर आ रहा है। देखिए इसमें यह हमारा तिरछी डिजाइन दो डिजाइन बन रहा है और जो ऊपर की ओर जा रहा है डिजाइन वो फिर घट कर आ रहा है। ये बात समझने से ये पैटर्न आपको बनाने में आसान लगता है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बीन चुकी हूँ। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए ये एक बार, फिर ये दो बार और ये तीन बार इस तरीके से आपको बीनना है। और देखिए लास्ट में एक सीधा और लास्ट का एक फंदे भी सीधी, इस तरीके से आपको बीनने हैं। तो देखिए इसका बैक साइड से बीनने हैं, फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना और फिर सारी फंदे उल्टे बिनाए। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। अगले राउंड में हम ये सीधी बनाए थे, इस बार हम इसको पलट कर बिनेंगे। अब देखिए बैक साइड का आपको फर्स्ट में बिनना है और फिर ये फर्स्ट वाला लेकर पीछे का फंदा लेकर दो फंदे एक साथ बना लेना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनने के बाद अब देखिए ये वाला फंदे भी आपको पलट देना है। देखिए इस तरीके से। अब फिर देखिए ये जो बैक साइड का है इसमें आपको फर्स्ट में बिनना है और दो फंदे फिर एक साथ बना लेना है। अब देखिए इसमें हमारा तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। जिस तरीके से ये पैटर्न का तिरछी डिजाइन बनाए थे उसी का हाफ पैटर्न इधर बनकर आ रहा है। अब देखिए यहाँ से फिर पूरा पैटर्न शुरू होता है दस फंदे का। देखिए ये सीधी साइड से डिजाइन डालकर दो डिजाइन बनानी है। देखिए एक डिजाइन बन चुका है तो फिर इसमें बनाएंगे एक। अब देखिए इधर दो डिजाइन बन चुका है। ये हमारा पांच सीधी वाला डिजाइन से घटते हुए ये दो सीधी वाला डिजाइन में आ चुका है। अब देखिए इधर फंदे पलटनी है और बैक साइड का फंदे आपको फर्स्ट में बिनने हैं और फिर दोनों फंदे फिर एक साथ बनाए। अब देखिए एक पैटर्न बन चुका है। इसी तरीके से आपको बाकी का तीन पैटर्न बनानी है बैक साइड से काटी डालकर। अब देखिए दो बार तिरछी वाला डिजाइन बन चुका है। इसी तरीके से एक बार फिर बनाएंगे। देखिए ये वाला फंदा पलटनी है, फिर बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बनानी है और फर्स्ट वाला और बैक साइड का दोनों लेकर फिर एक बार बनानी है। अब देखिए ये इस तरीके से पैटर्न बनकर आ रहा है। देखिए यहाँ से जिस तरीके से हम बिनते आ रहे हैं उसी बात को बाकी फंदे में रिपीट करनी है। दो ऊपर का तीन तिरछी का डिजाइन बनाते आ रहे हैं। अब देखिए दो बन चुका है। अब देखिए तीसरी बनाने के लिए आपको ये वाला फंदा पलट देना है, फिर बैक साइड का आपको बीनना है।
और फिर दोनों फंदे एक साथ बिनने हैं। मतलब ये हमारा तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। ये देखिए यहाँ से हमारा फिर से पैटर्न रिपीट हो रहा है। ये हमारा डिजाइन का हाफ डिजाइन इधर बनकर आ रहा है। तो देखिए दो सीधी का डिजाइन इसमें बनानी है। तो देखिए इस तरीके से दो सीधी का डिजाइन बनाने के बाद अब बाकी का दो फंदे में आपको तिरछी का डिजाइन डालनी है। और इधर साइड भी तिरछी का डिजाइन बनकर आ रहा है, मतलब तीन तिरछी का डिजाइन, दो ऊपर का डिजाइन, इस तरीके से हम ये पूरा पैटर्न बनाकर आ रहे हैं। देखिए इधर हमारा तिरछी का डिजाइन बनकर आता है दो ऊपर का डिजाइन बनने के बाद। जिस तरीके से बाकी का पैटर्न बनाए थे उसी बात को आपको बन रिपीट करनी है। इधर छः फंदे हैं और इधर चार फंदे, ये जोड़कर भी आपको पूरी पैटर्न बनानी है। ये सीधी साइड से हमारा ये पैटर्न बनकर आ रहा है, पर इसमें हमारा बैक साइड से पैटर्न बनकर आ रहा है। ये बात आप समझने से ये पैटर्न आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए इधर से लेकर इधर तक ये हमारा एक पैटर्न जिस तरीके से बाकी में बना है उसी तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इधर दो सीधी का आ रहा है तो बाकी में आपको तिरछी का डिजाइन बनानी है। देख रहे हैं इधर साइड और इधर साइड बाकी तीन तिरछी का डिजाइन दो दोनों साइड बनेगा। अब देखिए यहाँ से तिरछी का डिजाइन बनाऊंगी। अब देखिए दो तिरछी का डिजाइन इधर साइड है तो एक इधर बनाएंगे तो ये तिरछी का जो तीन डिजाइन है इधर भी बनकर आता है। इधर का दो और इधर एक डालेंगे तो तीन और फिर दो सीधी का। ये समझने से आप ये पैटर्न आसानी से बना सकते हैं, इसलिए मैं आपको डिटेल में बता रही हूँ ताकि आप ये डिज़ाइन sweater में डाल सकते हैं। अब देखिए ये दस फंदे का डिज़ाइन है, बार बार आपको इसी पैटर्न को रिपीट करते हुए बीनना है। और ये ऊपर का पैटर्न हमारा घटता हुआ आ रहा है अभी, और ये तिरछी का पैटर्न हमारा बढ़ता हुआ आ रहा है। तो देखिए इसी तरीके से आपको ये पैटर्न बनानी है, जिसकी वजह से जिस जिस तरीके से हमारा ये बीच का जो डिज़ाइन बनकर आ रहा है उसी हिसाब से ये दो भाग सिलकर जोड़ाई करने के बाद भी वो डिज़ाइन बनकर आता है। इसलिए आपको दोनों साइड इसी तरीके से हाफ हाफ डिज़ाइन बीनते हुए बनानी है। और ये समझने के बाद ये आसानी से आप ये डिज़ाइन डालकर किसी भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं। अब देखिए इसका बैक साइड में बीनते हैं। बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टे बिनाई बीनना है। अब देखिए सारी फंदे बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। ये पैटर्न बहुत ही इजी है, सिर्फ आपको समझना है। समझने के बाद आप आसानी से ये पैटर्न किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आप चाहे तो मेरे साथ साथ बीन कर भी आप बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ से फिर आपको बिनाई स्टार्ट करनी है। फर्स्ट फंदा बिना बिना अब देखिए ये फंदे एक बार डिजाइन डालनी है और एक बार सीधी बनानी है।
और ये जो पैटर्न है ये हमारा बैक साइड से बनकर आ रहा है हाफ पैटर्न। अब देखिए ये पीछे का फंदा फर्स्ट में बिनने है, फंदे पलटने के बाद अब फिर देखिए दोनों फंदे में एक साथ बिनना है।
बिनने हैं, बिनने हैं इस तरीके से ये तिरछी डिजाइन बनकर जाता है।
देखिए इस तरीके से ये तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। तो देखिए ये तिरछी डिजाइन फिर पलटनी है और बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और फिर दोनों फंदे एक साथ बनानी है। अब देखिए ये डिजाइन इस तरीके से तिरछी बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका ऊपर फिर ये जो ऊपर का और पैटर्न जा रहा है ये घट कर आ रहा है हमारा। अब देखिए एक इस तरीके से एक डिजाइन यहाँ से यहाँ तक हमारा डिजाइन फिर से पैटर्न रिपीट करनी है। दस फंदे का डिजाइन देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है, एक दो तीन चार पाँच, मतलब दस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करनी है यहाँ से यहाँ तक। अब देखिए मैं बीन कर दिखाती हूँ। अब देखिए ये तिरछी का डिजाइन हम चार बार बनाएंगे। अगले राउंड में हम तीन बार बनाए थे, इस बार हम चार बार बनाएंगे, एक पैटर्न बढ़ाएंगे। देखिए एक और ये दो और ये तीन और ये चार, इस तरीके से। देखिए ये पैटर्न इस तरीके से तिरछी बनकर आ रहा है। ये पैटर्न जेंट्स का sweater में भी बहुत ही सुंदर लगता है। तो देखिए एक बार हम सीधी बनाए थे सीधी साइड से, उसी में आपको फंदे बढ़ानी है जेंट्स sweater में। और फंदे बढ़ाने के बाद बैक साइड से आपको उल्टी बिनाई बिनने हैं और उसका ऊपर फिर ये पैटर्न डालनी है। पैटर्न बहुत ही इजी है, सिर्फ आपको समझना है। अब देखिए इस तरीके से समझने से आपको आसान लगता है। एक ऊपर की ओर डिजाइन जा रहा है और एक तिरछी का ओर, जो तिरछी का ओर जा रहा है ये हम डिजाइन बढ़ा रहे हैं। अब देखिए दोनों साइड ये हमारा डिजाइन हाफ हाफ बनकर आ रहा है। इधर साइड सीधी साइड से आ रहा है और इधर साइड बैक साइड से। फिर देखिए इधर हम एक बार ये सेकंड फंदे सीधी बना रहे हैं और एक बार डिजाइन डालकर। ये समझने से आप ये पैटर्न आसानी से आपसे आप बनकर आता है। आप चाहे तो मेरे साथ साथ बुनकर जरूर ट्राई करिएगा, जिसकी वजह से आपको आसान लगता है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक का पैटर्न आपको फिर से रिपीट करनी है। अब देखिए ये ऊपर का और जो पैटर्न जा रहा है ये हमारा घट कर आ रहा है। तो देखिए एक बाकी है। अब देखिए इधर आपको चार बिनने हैं तिरछी डिजाइन। देखिए एक, फिर देखिए दो, तीन, और ये चार। इस तरीके से आपको पांच ये तिरछी का डिजाइन बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए फिर इधर से हमारा पैटर्न फिर से रिपीट होता है डिजाइन का हाफ पैटर्न। अब देखिए थोड़ी लूज लूज आपको बीनना है। तो देखिए एक बार ये वाला बीनने के बाद अब देखिए यहाँ से हमारा तिरछी का डिजाइन फिर से शुरू होता है। बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बीनने हैं और फिर दो फंदे एक साथ। अब देखिए फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का एक फंदे सीधी, इस तरीके से आपको बनानी है। देखिए इधर से हमारा पैटर्न स्टार्ट हो रहा है और इधर जाकर एंड हो रहा है। और ये बात समझने से आप आसानी से बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको भी ये डिजाइन पसंद आए होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टे भी नहीं बीनना है। अब देखिए सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना अब फिर आपको यहाँ से पैटर्न रिपीट करनी है। अब देखिए अगले राउंड में हम ये सीधी बनाए थे, इस बार आपको डिजाइन डालनी है। देखिए फंदे पलटनी है, फंदे पलटने के बाद बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं। हम इसी तरीके से ये डिजाइन बिनकर आ रहे हैं। तो देखिए ये इस तरीके से तिरछी डिजाइन बनने के बाद अब देखिए इधर भी आपको ये वाला फंदा पलट देना है। पलट देने के बाद बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और फिर ये दो फंदे एक साथ बना लेना है। अब देखिए ये हाफ पैटर्न का डिजाइन हम ये तिरछी बनाने के बाद अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से स्टार्ट होता है। तो देखिए एक बार हम ये फिर इस तरीके से सीधी बनाएंगे, देखिए इस तरीके से। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से स्टार्ट होता है, यहाँ से यहाँ तक रिपीट करनी है आपको पैटर्न। एक डिजाइन बनाने के बाद अब देखिए चार तिरछी का डिजाइन बनानी है। अब देखिए एक, दो, तीन और ये चार, इस तरीके से।
अब देखिए ये दस फंदे का डिजाइन है। अब जिस तरीके से यहाँ से यहाँ तक बनाए थे उसी बात को रिपीट करते हुए आपको यहाँ तक बनानी है। अब देखिए ये जो पैटर्न है इधर साइड से स्टार्ट होकर इधर जाकर हमारा एंड होता है, मतलब ये दस फंदे का डिजाइन है। ये आपको ध्यान देना है ताकि आपको बिनने में आसान हो। अब देखिए सीधी साइड से ये पैटर्न स्टार्ट हो रहा है, फिर ये डिजाइन एक ऊपर की ओर जा रहा है। तो देखिए बाकी आपको तिरछी का ओर का डिजाइन बनानी है। अब देखिए बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और दो फंदे एक साथ फिर बिनने हैं। फिर देखिए तिरछी का डिजाइन को आपको इस तरीके से पलटनी है और बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बिनने हैं और दो फंदे एक साथ फिर डिजाइन बनानी है।
ये आपको पीछे साइड से बीनने हैं, दो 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 में से एक साथ बना देना है
लास्ट का एक फंदा सीधा।
सीधी। तो देखिए इस तरीके से ये बनकर आ रहा है।
देखिए इस तरीके से आपको बना लेना है।
तो देखिए इधर एक दो तीन, तीन फंदे इधर, मतलब छः फंदे, तो छः में इधर दो फंदे देखिए ये एक सिलने के लिए है।
अब देखिए एक दो तीन मतलब छः फंदे इधर, तो देखिए इधर फिर ये सिलने के लिए है एक दो मतलब चार फंदे इधर, मतलब दस फंदे का डिजाइन है।
अब देखिए एक और ये दो, यहाँ से फिर हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है। तो देखिए यहाँ से हमारा शुरू होता है पैटर्न और यहाँ जाकर एंड होता है, फिर यहाँ से हमारा फिर पैटर्न शुरू होता है।
दोनों कनेक्ट करने के बाद ये दस फंदे का डिजाइन बनकर आता है। ये बैक साइड से बनकर आ रहा है हमारा डिजाइन का, और इधर फिर हमारा सीधी साइड से बनकर आ रहा है, जिसकी वजह से बीच का पैटर्न जिस तरीके से बनकर आ रहे हैं उसी तरीके से ये भी बनकर आ रहा है।
ये बात आपको समझने से ये जो पैटर्न है ये आपको आसान लगता है बनाने में। देखिए मैं फिर इसका बैक साइड बिनती हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से आपको बीनना है, सारी फंदे उल्टे बिनना है।
अब देखिए बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने हैं। अब देखिए सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ और लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। मतलब देखिए इसमें हमारा तिरछी का पांच डिजाइन और ऊपर वाला पांच डिजाइन इस तरीके से बनकर आ रहा है। तो देखिए यहाँ से आपको फिर से पैटर्न रिपीट करनी है। एक बार ये सीधी बनाएंगे, देखिए इस तरीके से। तो देखिए यहाँ से फिर हमारा पैटर्न स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए ये वाला फंदा पलट देना है और बैक साइड का आपको बीनना है इस तरीके से और दो फंदे फिर एक साथ बना लेना है। तो देखिए ये तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। अब देखिए यहाँ से आपको फिर से पैटर्न चेंज करनी है। अब देखिए इस तरीके से दो फंदे एक साथ, तो देखिए ये तिरछी डिजाइन बनकर जाता है। अब देखिए यहाँ से आपको ये तिरछी वाला डिजाइन बढ़ाते हुए बीनना है। मतलब यहाँ से आपको ये जो तिरछी जा रहा है पैटर्न उसको घटानी है और जो ऊपर जा रहा है पैटर्न उसको बढ़ा देना है। अब देखिए दो पैटर्न हमारा एक से दो बन चुका है। तो देखिए इधर तिरछी का पैटर्न फिर से घटा देना है। सिर्फ आप ये तिरछी का पैटर्न तीन बार बनाएंगे। देखिए गिनते हैं, एक, फिर ये दो, इस तरीके से अगले राउंड में हम चार बार ये डिजाइन बनाए थे तिरछी वाला। अभी हम सिर्फ तीन बार बनाएंगे। ये हमारा तिरछी वाला डिजाइन घट कर आ रहा है।
और अब ऊपर की ओर जो डिजाइन जा रहा है उसको आपको बढ़ा देना है। सिर्फ आपको ये बात ध्यान देना है से ये जो डिजाइन है ये आपसे आप बनकर आता है। मैं बार बार बता रही हूँ। ये दस फंदे का पैटर्न पूरा हो चुका है। अब देखिए इसी पैटर्न को आपको फिर रिपीट करनी है। ये दस फंदे में बनाने के बाद देखिए इसी बात को फिर से दस फंदे में रिपीट करनी है। अब देखिए एक ऊपर का डिजाइन, फिर ये भी ऊपर का डिजाइन बनानी है, मतलब दो ऊपर का डिजाइन, तीन तिरछी का डिजाइन, चार तिरछी का डिजाइन से घटकर अभी हम तीन तिरछी का डिजाइन बना रहे हैं। इसी तरीके से आपको तिरछी का डिजाइन घटाते जाना है और जो ऊपर की ओर डिजाइन जा रहा है उसको आपको बढ़ाते जाना है। सिर्फ इसी बात को ध्यान देते हुए आप आसानी से ये बना सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको आसान लगता है और आप ये बिनाई का किसी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर नज़र आता है, sweater में भी बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इसी तरीके से आपको लास्ट तक बुनना है, इसी बात को रिपीट करते हुए। देखिए इधर दो पैटर्न हमारा बन चुका है, यहाँ से यहाँ तक और फिर यहाँ से यहाँ तक। तो देखिए इसी तरीके से आपको बनाते जाना है। अब देखिए ये जो फर्स्ट फंदा है इसको आपको एक बार सीधी बनानी है और एक बार डिजाइन डालनी है। और ये डिजाइन हमारा ये बैक साइड से बनकर आ रहा है। देखिए ये डिजाइन ये बैक साइड से बनकर आ रहा है हाफ पैटर्न। तो देखिए इधर सीधी साइड से बनकर आ रहा है। ये बात समझने से आपको ये पैटर्न आसान लगता है और आपसे आप बनकर आता है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बीनने हैं। ये दे, देखिए ऊपर की ओर जो डिजाइन जा रहा है इसको आपको दो से बढ़ाते हुए पांच बनानी है और ये तिरछी का जो डिजाइन जा रहा है ये एक एक करते हुए आपको घटानी है। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर मैं बीनती हूँ। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए मैं इतनी बीन चुकी हूँ। देखिए इसमें डिजाइन गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच। देखिए ये तिरछी का, अब देखिए इधर एक दो तीन चार पाँच, ये ऊपर का। इस तरीके से ये आपको डिजाइन बनानी है। दस दस फंदे का डिजाइन है ये, पाँच पाँच डिजाइन इस तरीके से बीनते हुए बनानी है। ये पांच डिजाइन बनने के बाद जिस तरीके से हम ये नीचे में बनाए थे उसी बात को आपको रिपीट करनी है। मतलब आपको पैटर्न ये जो ऊपर और जा रहा है ये डिजाइन पांच डिजाइन बनाने के बाद इसका ऊपर फिर रो वन की तरह बिनने, एक दो तीन चार पाँच डिजाइन इधर बन चुका है। अब देखिए ये जो डिजाइन है ये दो बन चुका है। इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर फिर आपको तीसरी डिजाइन बनानी है। अब देखिए इसका ऊपर किस तरीके से बिनने है। फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से आपको थोड़ी अलग से बिनना है, मतलब ये इसको आपको एक बार सीधी बिननी है, एक बार डिजाइन डालनी है। अब देखिए यहाँ से सारी फंदे आपको इस तरीके से सीधी साइड से बनाते जाना है। देख रहे हैं इस तरीके से, मतलब सारी फंदे इसी तरीके से सीधी साइड से बुनकर हम इसमें डिजाइन बनाएंगे।
पांच ऊपर का डिजाइन बनने के बाद इस तरीके से आपको बीनने हैं, सारी सीधी साइड से बीनते हुए। अब देखिए ये दस फंदे का डिजाइन है। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच, मतलब यहाँ तक एक पैटर्न पूरा हो चुका है। तो देखिए यहाँ से फिर पैटर्न फिर से रिपीट करनी है इसी बात को, मतलब पूरी सिलाई इसी तरीके से बिनेंगे जिस तरीके से हम रो वन बनाए थे उसी बात को रिपीट करते हुए। देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। देखिए ये दो फंदे बीनने हैं, अरे आगे का फंदे फिर बीनने हैं और लास्ट का एक फंदा सीधा, इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए बहुत ही सुंदर पैटर्न है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही सुंदर बनकर आता है। इसमें साफ साफ ये पैटर्न नज़र आ रहा है, मैं गिन कर भी दिखाती हूँ। ये तिरछी का डिजाइन देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके से नज़र आता है। अब देखिए ऊपर का डिजाइन एक दो तीन चार पाँच, इस तरीके से आने के बाद आपको रो वन की तरह बीनना है। अब देखिए ये पांच डिजाइन ऊपर के ओर जो जा रहा है, ये पांच डिजाइन होने के बाद इस तरीके से सीधी साइड से डिजाइन बनाते हुए बीनना है। अब देखिए इसका बैक साइड से फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनना है। देखिए ये पैटर्न फिर से हमारा रिपीट हो रहा है, जो ऊपर का और पांच डिजाइन जा रहा था ये घटने के बाद अब देखिए इसका ऊपर तिरछी का और जो डिजाइन है ये रिपीट करनी है फिर। अब देखिए ये किस तरीके से रिपीट करेंगे, फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये जो है इसमें अब डिजाइन डालनी है, एक बार हम ये सीधी बनाएंगे, एक बार डिजाइन डालनी है। अब देखिए ये बैक साइड का फर्स्ट में बिनने है और दो फंदे फिर एक साथ बना लें। अभी हमारा ये हाफ पैटर्न शुरू हो नहीं रहा है, तो देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू हो रहा है। जिस तरीके से हम रो वन से बिनते आ रहे हैं उसी बात को रिपीट कर रहे हैं इसका ऊपर। अब देखिए दो तीन चार, अरे चार बार बीनने के बाद अब देखिए जिस तरीके से हम इधर शुरू में तिरछी वाला डिजाइन बनाए थे उसी बात को इधर रिपीट करनी है। देखिए ये पाँच, मतलब दस फंदे का पैटर्न फिर से इधर से शुरू हो रहा है। तो देखिए एक पैटर्न ये पूरा हो चुका है। तो देखिए ये तिरछी पैटर्न लास्ट में बनकर आता है। ये चार सीधी बनाने के बाद तिरछी पैटर्न इधर से जिस तरीके से ये वाला बनाए थे उसी तरीके से इधर साइड बनाते जाना है। अब देखिए फिर ये जो दो है ये आपको एक साथ बनानी है। अब देखिए ये दो और ये तीन, ये चार, और ये पाँच, ऊपर का चार डिजाइन और ये तिरछी वाला डिजाइन। इस तरीके से दस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते हुए बीनने हैं। यहाँ तक हमारा दो पैटर्न बन चुका है। तो देखिए इस तरीके से ये इधर फिर आपको तिरछी पैटर्न ये बढ़ाते हुए बीनना है। देखिए एक बन चुका है। इसी तरीके से पैटर्न बढ़ा के बीनना है और जो ऊपर की ओर जा रहा है डिजाइन वो आपको घटाते हुए बीनना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए दो बीन चुकी हूँ मैं, तीन, तीन ऊपर का डिजाइन। अब देखिए तीन ऊपर के डिजाइन बनाने के बाद अब देखिए ये चार, इस तरीके से चार ऊपर का डिजाइन। अब देखिए लास्ट में दो फंदे आपको फिर से सीधी सीधी बना लेना है। अब देखिए ये डिजाइन हमारा सीधी साइड से बनकर आ रहा है। आपको मतलब भी बताती हूँ ताकि आपको आसान लगता है। अब देखिए ये फिर बैक साइड से बनकर आ रहा है, मतलब बैक साइड में एक तिरछी डिजाइन था, ये डिजाइन इधर बनकर आ रहा है। अब देखिए तीन सीधी डिजाइन बनाने के बाद लास्ट में एक तिरछी का डिजाइन थे, इसमें भी इसी तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए एक दो तीन चार, ये ऊपर का डिजाइन, एक तिरछी का डिजाइन इधर साइड बनकर आ रहा है। देखिए ये भी हमारा एक पैटर्न बनकर आ रहा है। इसी तरीके से ये चार ऊपर का डिजाइन, एक तिरछी का। और ये जो डिजाइन जोड़कर बनाएंगे और ये बनाने के बाद जिस तरीके से बीच का पैटर्न आ रहा है दस डिजाइन का, वो भी उसी तरीके से बनकर आता है। ये बात आप समझने के बाद ये आसानी से बना सकते हैं, इसलिए मैं आपको बार-बार बता रही हूँ। बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिना बिनने हैं। अब देखिए इसी तरीके से आपको बीनना है, लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए ये एक तिरछी का डिजाइन इसमें बनकर आ रहा है। इसी तरीके से आपको एक दो तीन चार पाँच ये तिरछी का डिजाइन इसका ऊपर बीनते जाना है। यहाँ से हमारा डिजाइन बढ़कर आता है। ये जो डिजाइन है ये घटाते जाना है, मतलब जो ऊपर की ओर जा रहा है उसको आपको घटाते जाना है, जो तिरछी का और डिजाइन है ये आपको बढ़ाते हुए बीनना है। अब देखिए इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर भी पांच तिरछी का डिजाइन बनानी है। जो ऊपर का डिजाइन जा रहा है उसको आपको घटाते जाना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए ये पांच डिजाइन इधर बनकर आ रहा है। इसी तरीके से ये ऊपर का जो पांच डिजाइन ये घटाते हुए ये तिरछी का डिजाइन बढ़ाते हुए बीनना है। मतलब अभी तक हम जिस तरीके से बीनते आ रहे हैं उसी बात को रिपीट करनी है। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। एक बार आपको डिजाइन डालनी है और एक बार सीधी बीननी है इस फंदे को। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से रिपीट होता है। ये फंदे आपको पलट देना है और फिर बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बीनना है। अब फिर दो फंदे एक साथ बना लेना है। देखिए इस तरीके से ये तिरछी डिजाइन बनकर आता है। अब देखिए यहाँ से हमारा फिर पैटर्न स्टार्ट होता है। तो देखिए ये ऊपर का डिजाइन घटाते हुए आपको बीनना है, एक दो।
दो बनने के बाद इसको पलट देना है। पलटने के बाद बैक साइड का फंदे बीनने हैं और फिर ये एक साथ फिर इसको पलटने हैं और बैक साइड का फंदे फर्स्ट में बीनने हैं और दोनों फंदे एक साथ बना लेना है। बार बार आपको इसी बात को रिपीट करनी है। फंदे थोड़ी लूज बनाइएगा जिसकी वजह से आपको बीनने में आसान होता है। तो देखिए इस तरीके से आपको रिपीट करनी है। अब देखिए दो तिरछी का बन कर आ रहा है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए एक और ये दो, दो ऊपर का डिजाइन, फिर इधर से आपको तिरछी का डिजाइन बना लेना है। देखिए इस तरीके से, फिर लास्ट का एक फंदा सीधा। ये देखिए लास्ट साइड में जो तिरछी का डिजाइन है ये बनकर आ रहा है। तो एक उधर बन रहा है तो एक इधर बन रहा है। इस तरीके से ये बैक साइड से पैटर्न बनकर आता है। अब देखिए बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनने हैं। अब देखिए बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनने के बाद अब देखिए इसका सीधी साइड से सीधी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से आपको फिर ये फंदे पलटने हैं और पलटने के बाद अब देखिए ये बैक साइड का फंदे बीनने हैं। अब देखिए फिर ये एक साथ, अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है तिरछी। अब देखिए फिर ये वाला डिजाइन का तिरछी जा रहा है तो इसको भी आपको तिरछी बीनना है। अब देखिए ये इस तरीके से पलट देना है। पलटने के बाद अब देखिए ये जो बैक साइड का है ये आपको इस तरीके से बीनना है और फिर दो फंदे एक साथ बनानी है। अब देख रहे हैं फिर ये दो फंदे एक बीनने हैं, फिर इसी में से एक बार सीधी साइड का डिजाइन बनानी है, एक और ये दो। अब देखिए इधर से आपको फिर तिरछी वाला डिजाइन रिपीट करते हुए बीनने हैं, दो ऊपर की डिजाइन बनाने के बाद देखिए ये वाला फंदा फिर से पलट देना है। पलटने के बाद बैक साइड का आपको बीनने हैं और दो फंदे फिर एक साथ बना लेना है। देखिए इस बार हम ये तिरछी का डिजाइन तीन बार बनाएंगे। देख रहे हैं दो बार और एक बार फिर बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से तीन बार बना लेना है। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। मैं इसी बात को रिपीट करती हूँ।
आप भी इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बनाइएगा। देखिए ये तिरछी का पांच डिजाइन इसका ऊपर बनानी, फिर ये जो ऊपर का ओर जा रहा है पांच डिजाइन, एक दो तीन चार पाँच, इसको आपको घटाते हुए बीनना है। अब देखिए घटाते हुए दो बार बाकी है, बाकी हम घटाते हुए आ रहे हैं। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। इधर से हमारा पैटर्न फिर से रीस्टार्ट हो रहा है। तो देखिए एक दो दो ये जो है ये ऊपर का डिजाइन है। अब देखिए फंदे पलटनी है और पलटने के बाद ये बैक साइड का फर्स्ट में बिनना है और दो फंदे फिर एक साथ बना लेना है, लास्ट का एक फंदा सीधा। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए बैक साइड से आपको बिनाई बिनना है, फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए इसी तरीके से बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। ये मैं साढ़े आठ इंच का बना रही हूँ और इसका ऊपर फिर घटाई आता है। घटाई आने से ये हरारी साढ़े आठ नौ इंच का बनकर आता है। अगर आप थ्री पलाई का धागे से बनाएंगे तो ये पैटर्न ज़्यादा बनाना होता है, पर इसमें मेरा लंबाई पूरा हो चुका है तो इसलिए इसका ऊपर घटाई करते हैं। आप भी जिस तरीके से मैं घटाई कर रही हूँ इसी तरीके से घटाइएगा करिएगा, जिस तरह का हमारा पैटर्न है उसी तरीके से बनाते हुए। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से रिपीट करनी है। तो देखिए ये वाला इस तरीके से सीधी अब देख रहे हैं इधर साइड ये पैटर्न आ रहा है। तो देखिए इसको फंदे पलटनी है और पलटने के बाद ये बैक साइड का आपको बीनना है और दो फंदे एक साथ फिर बना लेना है। तो देखिए इस तरीके से ये तिरछी डिजाइन बनकर आ रहा है। फिर ये फंदे पलटने हैं और फिर ये फंदे बैक साइड का आपको बीनने हैं। तो देखिए फिर ये दो फंदे एक साथ, तो देखिए इस तरीके से ये बनकर आता है तिरछी डिजाइन। अब देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से स्टार्ट करनी है। अब देखिए ये दो फंदे एक साथ बनाएंगे, मतलब एक फंदे इधर घट चुका है। तो देखिए यहाँ से हमारा पैटर्न फिर से स्टार्ट करनी है। ये तिरछी डिजाइन में हम तिरछी डिजाइन बिनेंगे। तो बैक साइड का बिनने है और फिर दो फंदे एक साथ बना लेना है। तो देखिए एक फिर पलटनी है और ये बैक साइड का बिनने है और दो फंदे फिर एक साथ बिनने हैं और फिर ये फंदे पलटनी है, बैक साइड का बिनने है, फिर दो फंदे एक साथ बना लेना है। तो देखिए इसी तरीके से इसी बात को आपको रिपीट करनी है।
अब देखिए यहाँ तक डिजाइन बनाने के बाद अब फिर देखिए दो फंदे एक साथ बना लेना है। तो देखिए इसी तरीके से इसका ऊपर घटाई करते हुए बीनना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से घटाई करते हुए लास्ट में आ रही हूँ। अगर आप किसी भी साइज़ का बना रहे हैं तो इसी तरीके से इतनी पैटर्न आने के बाद आप कटाई करिएगा। थोड़ी लंबा और थोड़ी छोटा होने से ये topi में कोई असर दिखता नहीं है, इसलिए आपको इसी तरीके से बना लेना है। ये मैं तीन पैटर्न बनाने के बाद इस तरीके से घटाई कर रही हूँ। अगर आप थ्री पलाई का धागे लेकर बनाएंगे तो इसका ऊपर हरारी चार पैटर्न बनाने के बाद भी घटाई कर सकते हैं और ये तीन पैटर्न बनाने के बाद घटाई करने से ये बच्चे का साइज का बनकर आता है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये मैं फोर पलाई का धागा और एट नंबर का सिलाई से बना रही हूँ, इसलिए ये मीडियम साइज का बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका बैक साइड से बिनने है, फिर बैक साइड से आपको सारी फंदे उल्टे बिनाई बिनने हैं। तो देखिए इसी तरीके से बनाइएगा सारी फंदे उल्टी बिनाई बीनते हुए। अब देखिए लास्ट का एक फंदा उल्टा। आप चाहे तो कान से लेकर ऊपर चोटी तक का लंबाई बीनकर भी ये बना सकते हैं। कितनी लंबाई आपको आवश्यक है उतनी लंबाई बुनकर बनाइएगा। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसका ऊपर कटाई करते हुए आ रही हूँ। तो देखिए फिर इसका ऊपर कटाई थोड़ी अलग से आपको बीनना है। तो देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, अब देखिए ये जो फंदे हैं ये पलट देना है। फिर देखिए ये बैक साइड से काटी डालकर दो फंदे एक साथ बना लेना है। फिर से देखिए ये वाला फंदे पलटने हैं और बैक साइड से काटी डालकर दो फंदे एक साथ बना लेना है। अब देखिए ये वाला आपको सीधी बिनना है। देखिए यहाँ से फिर आपको ये फंदे पलट देना है और फिर बैक साइड से काटी डालकर दो फंदे एक साथ बना लेना। फिर देखिए इसमें बैक साइड से काटी डालकर एक साथ बनानी है। तो देखिए इसी तरीके से बिनेंगे। देखिए ये वाला फंदा फिर पलटनी है और बैक साइड से काटी डालकर एक साथ बनानी है, दो फंदे दो का एक। फिर इसको पलटनी है और बैक साइड से काटी डालकर एक साथ बनानी है। अब देखिए ये इस तरीके से ये तिरछी डिजाइन भी बनकर आता है और इसमें घटाई भी हो जाता है। अब देखिए यहाँ से हमारा फिर पैटर्न री स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए ये वाला सीधी बिनना है। तो देखिए यहाँ से फिर फंदे पलटनी है और फिर बैक साइड से काटी डालकर दो फंदे दो का एक बिनने है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए लास्ट में आ रही हूँ। तो देखिए ये वाला फंदा पलटनी है और फिर बैक साइड से काटी डालकर एक साथ बना लेना है। अब देखिए लास्ट का एक फंदा सीधा इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए बैक साइड से आपको फर्स्ट फंदा बिना बिना उतारना है और फिर सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनने हैं। अब देखिए ये घटाई इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना अब यहाँ से फिर दो फंदे एक साथ इस तरीके से, फिर दो फंदे एक साथ इसी तरीके से आपको गटाई करनी है पूरी सिलाई। अब देखिए सही सीधी साइड से इसी तरीके से आपको फंदे कटाते हुए बिनने हैं। लास्ट का एक फंदा सीधा। अब देखिए बैक साइड में बिनते हैं। बैक साइड में इसे सिलने के लिए थोड़ी धागा लंबा रखकर आपको कट करनी है और धागा कट करने के बाद एक एक करते हुए इस तरीके से सुई में फंदे डालते जाना है। तो देखिए इस तरीके से सारी फंदे आपको सुई में डालनी है। अब देखिए ये सुई में डालने के बाद ये देखिए इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इस तरीके से आपको इधर साइड सिलने हैं और ये सिलने के बाद इस तरीके से ये कनेक्ट हो जाता है। तो देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अगर आप बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो इधर साइड पम पम लगा सकते हैं। अब देखिए फिर इसमें एक दो बार सिलना है सारी फंदे में, ताकि ये जो होल है ये छुप जाए, इसलिए इस तरीके से बिनना है। तो देखिए सारी फंदे में मैं इसी तरीके से सिलती हूँ पूरी राउंड। अब देखिए ये इस तरीके से सिलने से ये इस तरीके से बनकर आता है। तो देखिए अब इसका नीचे का ये वाला हिस्सा भी आपको सिलना है। आप चाहे तो सीधी साइड से भी सिल सकते हैं और उल्टी साइड से भी सिल सकते हैं। ये भाग सिलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। अब देखिए ये topi पहनने के बाद ऊपर के साइड में इस तरीके से फ्लावर बनकर आता है। ये topi बहुत ही सुंदर नजर आता है पहनने के बाद, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आपको भी ये topi banane ka tarika पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।